मोशन इन स्ट्रेट लाइन में लास्ट में जाते जाते आपको प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो जाती है और लॉज ऑफ मोशन के अंदर बीच में आप इस कंडीशन में आ जाते हो कि आपको अब लगने लगता है कि सर मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं। लॉज ऑफ मोशन में जैसे हम फ्रिक्शन तक पहुंचते हैं उसके क्वेश्चन नहीं बनते फिर हमसे आगे जाके, और हमें लगता है कि भाई अब मेरा सिलेक्शन नहीं होगा। मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनिएगा कि ये सारा खेल जो है ना, ये सारा इस माइंड का है, सारा इस माइंड का है। नमस्कार बच्चों, तो अब गियर चेंज करने का टाइम आ चुका है। सर क्या है इसका मतलब? इसका मतलब आपको मेरे पॉइंट समझाने के बाद समझ में आ जाएगा और आपको पता चल जाएगा कि सर ये वही सारी प्रॉब्लम्स हैं जो हम अभी हमारी लाइफ में फेस कर रहे हैं। तो बेटा एक एक करके ध्यान से चीजों को समझिए। सबसे पहले जब आप अपनी पढ़ाई को शुरू करते हैं तो आपका कॉन्फिडेंस बहुत हाई होता है और आप बहुत तमीज और तहजीब के साथ पढ़ाई करना शुरू करते हैं। सबसे पहले आप बेसिक मैथ्स करते हैं जिसको बहुत डिटेल में आप स्टडी करते हैं। उसके बाद आप आते हैं वेक्टर पर, उसके बाद आप यूनिट एंड मेजरमेंट, उसके बाद मोशन इन प्लेन, फिर मोशन इन स्ट्रेट लाइन में लास्ट में जाते जाते आपको प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो जाती है और लॉज ऑफ मोशन के अंदर बीच में आप इस कंडीशन में आ जाते हो कि आपको अब लगने लगता है कि सर मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं। क्या यह बात मैं सही बोल रहा हूं तो मुझे कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा बेटा, एक एक बच्चे का कमेंट मैं पढ़ूंगा। क्या ये वही प्रॉब्लम है जो सब आप फेस कर रहे हो, या ये वही प्रॉब्लम है जो आप फेस कर रहे हो? क्या यही आपके साथ हुआ है? सर लॉज ऑफ मोशन का बिल्कुल सर हम आगे जाते जाते लॉज ऑफ मोशन में जैसे हम फ्रिक्शन तक पहुंचते हैं उसके क्वेश्चन नहीं बनते फिर हमसे आगे जाके, और हमें लगता है कि भाई अब मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, क्या करूं मैं, मैं तो पीछे चला गया। आपका कॉन्फिडेंस हो जाता है डाउन और इधर से आपकी रैंक चली जाती है पीछे। और ये आपके साथ ही नहीं, लाखों बच्चों के साथ यही होता है। अब मैं आपको एक बात सिंपल सी बता रहा हूं बेटा, मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनिएगा कि ये सारा खेल जो है ना, ये सारा इस माइंड का है, सारा इस माइंड का है। आप प्रोजेक्ट जब आप शुरू से पढ़ना स्टार्ट करते हो तो आपका माइंड बिल्कुल फ्रेश होता है। यहां तक आते आते आपके माइंड में बहुत सारी चीजें भर चुकी होती है और आपको यहां तक ऐसा लगता है कि हाँ यार मोशन स्ट्रेट लाइन में distance, displacement, average speed, velocity करते करते यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन या इक्वेशन ऑफ मोशन से के क्वेश्चन आप लगाते हो और आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है, लेकिन फिर धीरे धीरे वो डाउन क्यों हो जाता है? और डाउन अगर हो जाता है तो उसके बाद हमारी इच्छा क्यों करती है कि अब मैं ठीक है मैं यहां से छोड़ देता हूं, या अब कॉन्फिडेंस अपने आप ही डाउन होता है और कॉन्फिडेंस डाउन होते हैं आप आगे की पढ़ाई आपकी खराब हो जाती है। यही होता है, यही होता है। फिर आप थोड़ा सा बूस्टअप होते हैं वर्क पावर एनर्जी से। अब मैं आपको बताता हूं बेटा, सारा खेल जो है ना वो केवल माइंड का है। अपने माइंड को बेटा प्रिपेयर करिए। एक सिंपल सा तरीका आपको बता रहा हूं, अपने माइंड को ना इस तरह से प्रिपेयर करिए कि हर छह, पांच से छह चैप्टर के बाद आपको क्या करना है, आपको गियर चेंज करना है।
हर पांच से छह चैप्टर के बाद, जैसे मैं अगर यहां पर बोलूं कि जब आप लॉज ऑफ मोशन से पहले, लॉज ऑफ मोशन से पहले यहां पर आपको करना है change gear, yes sir, gear change, yes sir. Sir क्या है गियर चेंज का मतलब? गियर चेंज का मतलब यह है कि अभी तक की चीजें मैंने जितनी पढ़ी है, मुझे जितनी याद है, दैट इज सफिशिएंट, और अब मैं लॉज ऑफ मोशन से बिल्कुल रिन्यू स्टार्ट करूंगा। मेरा माइंड बिल्कुल फ्रेश तरीके से चीजों को वापस से पढ़ना शुरू करेगा और अब मेरा लगेगा गाड़ी का फर्स्ट गियर। और जब आप अपने माइंड के साथ खेलोगे ना बेटा, तभी जाके आप neet 2025 में एमबीबीएस की सीट लेकर आओगे। ये वादा है मेरा। आप अपने माइंड के साथ खेलो। अब आप न्यूटन लॉज ऑफ मोशन में जब स्टार्ट करते हो ना, तो बिल्कुल माइंड को ऐसे समझा के लो कि हाँ भाई अब मेरा ये एज अ फर्स्ट चैप्टर है। जब जब आप गियर बदलोगे तब तब आप उसको फर्स्ट चैप्टर मान के स्टार्ट करोगे। वही इंथुजियाज्म, वही एनर्जी, वही जोश उस चैप्टर से आपको लगानी है, क्योंकि आप अब उसे कोई फिफ्थ या सिक्स्थ चैप्टर नहीं मान रहे हो, आप उसे फर्स्ट चैप्टर मानकर फिजिक्स को स्टार्ट कर रहे हो। और जब आप बेसिक मैथ्स में फुल्ली एनर्जेटिक होते हो ना कि सिलेक्शन मेरा ही होगा, वही जब first gear change, second gear change, third gear change पे होगा ना बेटा, तो सिलेक्शन लेने से तुम्हें कोई नहीं रोक पाएगा। बेटा एक टीचर को जैसे जैसे समझ में आने लगता है कुछ नई नई बातें कि यार ऐसे बच्चे को बच्चे को करने से बच्चे का फायदा होगा, डेफिनेटली वो चीजें टीचर को बतानी चाहिए। ये सब मैं अपने बैचेस में प्लान करता हूं, हो रहा है बैचेस में, उनमें नया एंथुजियाज्म, नई एनर्जी क्रिएट हो रही है। एनएलएम से सर उन्होंने फ्रेश माइंड से वापस पढ़ना शुरू किया और उनमें एक ही जज्बा है कि यस वी विल सर, हम ही करेंगे सर। ये जज्बा उनमें वापस आया। और NLM work power energy rotation, rotation तक आपको यही जज्बा लेके चलना है, फिर चाहे गियर चेंज कर देना। पूरे 29 चैप्टर हैं तुम्हारे neet में, 29 में से तुम गियर चेंज करते रहो, 7 से 8 गियर चेंज करके तुम पूरी फिजिक्स खत्म कर सकते हो। बेटा एक छोटा सा तरीका है, एक मास्टर, एक गुरु जितना अपना काम कर सकता है बस उतना कर रहा हूं, ठीक है। अगर इससे आपका कोई भला हो सकता है बेटा तो प्लीज यू ट्राई समथिंग. आप माइंड में सोच लेते हैं मेरे 6 चैप्टर हो गए मुझे कुछ नहीं आता, ऐसे नहीं होगा। 5 चैप्टर हुए ठीक है, उसमें तेरा कोई एक चैप्टर खराब भी है छोड़ दे, भाड़ में जाने दे, फिर स्टार्ट कर, रिन्यू स्टार्ट कर, रीस्टार्ट कर, कर तो सही, शुरू तो कर। माइंड को यह तो बोल कि नया चैप्टर है अब फिर फोड़ूंगा इसको, ये माइंड को बोल तो सही, माइंड देख कैसी तेरी बात मानेगा।
टाइम डेफिनेटली बेटा टाइम कम है, गियर चेंज करना ही पड़ेगा। अगर आप ये सोचोगे मेरे पुराने आठ चैप्टर में मुझे दो चैप्टर नहीं आते हैं, स्टार्टिंग के पांच आते हैं, ठीक है, डिप्रेशन में जाता हूं, अबे छोड़ छोड़। एक बहुत प्यारा टैग गियर चेंज इसीलिए बोला है भाई, फ्रेश स्टार्ट कर। जिस वो बच्चा आगे चला गया, अगर मैं बोलूं कि पढ़ाई सीक्वेंस में सर कैसे गियर चेंज कर, तू एनएलएम से गियर चेंज कर, एनएलएम से तू माइंड को समझा दे भैया फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करूंगा, एनर्जी के साथ सिलेक्शन मेरा ही होगा, एनएलएम पढ़ जाएगा, एनएलएम तेरा अच्छा हो गया, तेरा वर्क पावर एनर्जी तेरा रोटेशन तक तू बहुत सही खेल जाएगा। रोटेशन के बाद फिर फिर गियर चेंज कर दे, करके तो देख, करके तो देख, ट्राई तो कर। अगर तेरी इसी स्ट्रेटेजी में जो तू पढ़ रहा है अगर उसमें एक स्टेप तू बूस्टअप भी होता है तो तेरा बेनिफिट ही है ना भाई। थोड़ा माइंड के साथ खेल, सारा माइंड का ही खेल है, यही तुम्हें डिप्रेशन में डालता है, यही तुम्हें एनर्जी, तुम्हारी एनर्जी बढ़ाता है। फर्स्ट चैप्टर में तुम्हारी एनर्जी भयंकर होती है, वर्क पावर एनर्जी रोटेशन तक आते आते डाउन हो जाती है। किसका खेल? माइंड का खेल। जब तू एनएलएम पर आते आते ये सोचेगा कि हाँ यार मेरे दिमाग में जितना है उतना है, अब मैं नया वापस से शुरू कर रहा हूं, तो भाई तू फ्रेश माइंड से चीजों को लेगा। बेटा एक बस एक ऐसा साइकोलॉजिकल साइकोलॉजिकल इफेक्ट जो हमारे माइंड पर असर डाल सकता है, वो मैं ट्राई कर रहा हूं। कर बाबू कर, ठीक है। मैं एक छोटी सी स्ट्रेटेजी मैंने बनाई, हर पांच चैप्टर के बाद तू ऐसा कर ले, हर पांच चैप्टर के बाद तू गियर चेंज कर ले। यस सर, ठीक है, करना तुझे रास्ता टीचर बार बार आके, हर टीचर अपना रास्ता बता सकता है जिस रास्ते से बच्चों का बच्चों का भला हो रहा है, बच्चे कर रहे हैं। अगर वो रास्ता मैं तुम्हें सबको भी बता दूं, मेरे लिए इससे बड़ी बात कुछ नहीं है कि चलो कुछ बच्चे फॉलो कर रहे थे, मुझे लगा यार ये कर रहे हैं तो और भी कर सकते हैं, सबको बता रहा हूं। सात महीने बेटा, अक्टूबर से अब सात महीने हैं बेटा, समय वो आ चुका है कि जो ये लास्ट की वो पारी शुरू हो चुकी है कि अभी तक क्या किया डजंट मैटर, अब क्या करेगा। ये रेस का वो पड़ाव शुरू हो गया बेटा, लास्ट वाला, जिसमें तू बहुत डिटेल में सिलेबस तेरा कर सकता है, नो डाउट। वो भी प्लानिंग बना के तुझे दे दूंगा अगले वीडियो में, तू कमेंट कर मुझे ये चाहिए, तेरे लिए वो भी दे दूंगा, लेकिन प्लानिंग तुझे करनी पड़ेगी। प्लानिंग तू कर, कैसे करना है कोशिश करूंगा कि तुझे बता सकूं। सात महीने जी जान से लग जा, जी जान से लग जा, गियर चेंज कर, जो भी तेरा अभी चल रहा है उसको छोड़ और बस माइंड को ये सोच कि जो भी पढ़ रहा हूं ना ये नया फ्रेश चैप्टर है, इसको खत्म करूंगा, बस बस ये माइंड में सोच ले, ठीक है, राइट बेटा। जब जब चीजें नई आएगी ना दिमाग में, को लगेगा कि बच्चों का कुछ अच्छा हो सकता है, फिर आऊंगा, फिर वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, फिजिक्स दिल से, बाय।